हाई दोस्तों आज हम बात करेंगे पलसर 125 बाइक जो बजाज कंपनी के पलसर 125 बाइक आती है उसमें लगने वाले कोछ पार्ट के बारे में जैसे क्लश केबिल, ब्रेक केबिल, मीटर सेंसर, इस लेटर केबिल तो आज हम बात करेंगे क्लश केबिल से शुरुवात करेंगे क कि पल्सर 125 वाईक में लगने वाले क्लाशकेबिल देखें JCich 19 2004 जेसी 19 2004 नमबर के क्लशकेबिल लगती है पलसर 125 वाईक में हम केबिल खोल कर देखते हैं कि की इस तरहा केबिल लगा होता है क्लाशका क्लासके लग हो स्लॉप हर की सायज होती है लगभग इस पर देखे क्लश केबिल पर भी पार्ट नम्बर लिखे होते हैं बजाज बाइक का कोई भी अगर केबिल लेंगे तो उसके पार्ट नम्बर लिखा रहेगा एक लिखा है जेसी उननीस एक हजार चार यह प्लश केविल का प्रट नमबर है तो कभी आप सर्विस सेंटर या मारकेट से केविल खरीतते हैं कोई भी पार्ट खरीतते हैं बजाचका तो सुझबे हर एक पाट का पाट नमबर अलग-अलग होता है तो यह केविल को गया JC 1994 इस बात को ध्यान देंगे तो आगे बढ़ते हैं हम इस लेटर केबिल क्यों पलसर 1,25 बाइप में दो तरह की स्लेटर केबिल लगते हैं एक देखे दि-h 1997 है और एक है DH-19 1987 दो तरह के क्रेश केबिल लगते हैं पलसर 1,25 बाइप में तो आप का जो है कि 97 नंबर जो केबिल है उसका हम आप खोल के चेक कर लेते हैं देखिए DH1997 DH1997 एक लच केबिल अरे सॉरी DH1997 इस लेटर केबिल पलसर 125 के ड्रम ब्रेक की बाइक में लगते हैं तो इस बात को आप ध्यान देंगे हमेशा कि पलसर 125 के ड्रम ब्रेक में ये पार्ट नमबर लगता है तो अब हम डिस्क ब्रेक की केबिल के तरफ चलते हैं कि डिस्क ब्रेक में कौन सा केबिल लगता है कि DH1997 ये डिस्क ब्रेक की केबिल है इस लेटर के इस पर टंबर लिखाओगा DH1997 ये जो है इस लेटर के ब्रेक ब्रेक का है तो ध्यान देजिएगा यह सभी की जनकारी के लिए है कि जो भी बाइक चलाते हैं तो अगर आपके पार्ट खराब हो रहे हैं तो इसको अगर आप चेंज करवा रहे हैं तो औरीजिनल पार्ट ही चेंज करवाएं तो औरीजिनल पार्ट की लाइफ अच्छी होती है आपका जो बाइक है वह भी सभी रहता है तो आज हम बात फिर आगे हम बात करेंगे पलसर 125 कंबाइंड ब्रेक सिस्टम आता है कंबो ब्रेक इसमें अगला ब्रेक मारने पिछला ब्रेक भी लगेगा और अगला तो लगेगा ही उसे तरह पिछला ब्रेक मारने पर अगला ब्रेक लगता पिछला दोनों साथ में ब्र इसका ये हिस्सा देखिए ये हिस्सा अगला डिस्क ब्रेक के या ड्रम ब्रेक का जो भी रहोगा ब्रेक लीबर हैंडिल में लगता है दाहिनी तरफ वहां से जोड़कर ये पिछला हिस्सा ब्रेक पैडिल में जाके ब्रेक पैडिल के पास लगा रहता है तो यह ब्रेक केबि तो यहां पाट नमबर ध्यान रखिएगा फिर आगे हम आप बढ़ते हैं दूसरे ब्रेक केबिल का यह देखिए ड्रम ब्रेक की बाइक में लगता है केबिल ड्रम ब्रेक की बाइक में दो के भी लगते हैं देख लिजे ड्रम ब्रेक के अगले चक्के से जुड़ता है यह जहां ब्रेक लीबर है ड्रम ब्रेक की बाइक में लगता है यह ड्रम ब्रेक की बाइक में अगले चक्के से जाकर जुड़ता है अगले चक्के से लेकर हैंड ब्रेक चाहां हैंडल में ब्रेक लगा रहता है उसमें दीए चुनीजदस चौरानवे इसमें देखिए पार्ट नम्बर लिखा है दीए चुनीजदस चौरानवे केविल के पार्ट नम्बर है तो आगे बढ़ते हैं फिर एक केविल और बच जाता है इसमें दीए चुनीजदस अठासी इस केविल पर भी देखिए पार्ट नम्बर लिखा रहता है देखे लिए दिए चुनीजदस अठासी इह ब्रेक केविल हो गया फिर हम बात करते हैं मीटर सेंसर की इसमें लगने वाले दो तरह के मीटर सेंसर होते हैं यह देखे ड्रम ब्रेक का है डिएच 20-11-57 आकरी आता है डिस्क ब्रेक का डिएच 20-10-8 तो दोनों को हम आप खोल के चेक कर लेते हैं यह डिएच 20-10-8 यह मीटर का सेंसर है यह अगला हिस्सा चक्क्य में जाके लग जाएगा और ये पिछला हिस्सा उपर हैंडिल के पास मीटर में जाके जूड़ जाएगा और मीटर सेंसर आपका मीटर चलने लेगा फिर बात करते हैं ड्रम ब्रेक की ड्रम ब्रेक की बाइक में लगने वाले मीटर सेंसर का तो ड्रम ब्रेक में यह हिस्था आपका ड्रम में अगला चक्के में जाके लग जाएगा और यह मीटर के उपर जो है कि मीटर वाले तार में दो कॉपलर होते हैं उसमें जाके लग जाएगा अब हम उसी में मीटर सेंसर में ये कंप्लीट आता है तो कंप्लीट भी देख लेते हैं ये देखिए ये अगले चक्के में जाके फिट हो जाएगा डिस्क ब्रेक बाइक में किवल लगेगा और ये पिछला हिस्सा मीटर में जाके मीटर वायर में जुड़ जाएगा आज के बस इतना दोस्तों फिर अगले वीडियो में मिलेंगे धन्यवाद